अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उमर जलाल GlobeEstate से। आज हम डिस्कस करेंगे dream housing society. Dream housing society की सबसे पहले लोकेशन देखते हैं, जो रिंग रोड अड्डा प्लॉट से तीन किलोमीटर है टुवर्ड्स Raiwind road. बड़ी मेन के ऊपर इसकी लोकेशन है और बहरिया ऑर्चर्ड से पहले और सुपीरियर यूनिवर्सिटी के ऑपोजिट ये इसकी बड़ी एक आइडियल लोकेशन है। और इसके अंदर जो कटिंग्स हैं वो तीन मरला, पाँच मरला, Tipu block, Ali block, overseas block, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। जो टीपू ब्लॉक है वो ऑलमोस्ट उसका दिसंबर में पोजेशन आ रहा है। बीस लाख की बुकिंग थी और उस पर चार से छः लाख रुपया, आठ लाख रुपया ऑन चल रहा है उसके ऊपर, जो आपको अभी लमसम देने पड़ेंगे पैसे। इसके अलावा अली ब्लॉक है वो चौबीस लाख की बुकिंग थी, वो भी इंस्टॉलमेंट पे चल रहा है तीन मरला का। अभी जो हम बात करेंगे ये है OverseasBlock। ये क्यों डिफरेंट है टीपू से और अली ब्लॉक से? इसकी लोकेशन एक तो मैं बताता चलूँ ये डिफाइंड है, यानी टीपू ब्लॉक से बिल्कुल नेक्स्ट लोकेशन ओवरसीज़ की है, जो मेन गेट से एक किलोमीटर भी नहीं बनती। मेन बुलेवार्ड Raiwind road से एक किलोमीटर आप हार्डली लगा लें, एक किलोमीटर बाद इसकी लोकेशन है टीपू के बिल्कुल नेक्स्ट। तो एक तो यह है कि इसकी लोकेशन डिफाइंड है कि ये किधर इसकी जो डेवलपमेंट होनी है वो किस एरिया में होनी है, हम साइड पर भी जाके देख सकते हैं। इसके अंदर जो कटिंग है वो साढ़े तीन मरला और पाँच मरला है। ये इसकी हम कटिंग के ऊपर अगर डिस्कस करें तो साढ़े तीन मरला मेन Raiwind road के ऊपर कहीं भी कटिंग मौजूद नहीं है। इसकी जो डायमेंशन है वो ट्वेंटी बाई फोर्टी है, जो बड़ी ज़बरदस्त आइडियल इस कटिंग के अंदर ये साइज़ बनता है। और तीन मरला अभी अल कबीर टाउन में जो फ़ेज़ टू है वो फोर्टी फाइव प्लस का रेट जा रहा है तीन मरले का। एक तो ये साढ़े तीन मरला है, इसका साइज़ जो है वो आइडियल है, इसकी डायमेंशंस आइडियल हैं। और अभी जो इसमें बेनिफिट हो रहा है वो ये है कि अभी आपने सिर्फ डाउन पेमेंट देनी है और थ्री इयर्स का प्लान है। और ऐसे ही पाँच मरले को देख लें तो पाँच मरला फोर्टी फाइव लाख का है। तो ओवरसीज़ इसीलिए डिफरेंट है कि इसके अंदर एक साढ़े तीन मरला कटिंग जो डिफरेंट है, जो अभी पूरी Raiwind road पर कहीं भी अवेलेबल नहीं है। और जो रेट्स हैं वो भी हमने डिस्कस कर लिए हैं। दूसरा इसकी लोकेशन भी डिस्कस कर ली है। इसके बिल्कुल बैक साइड के ऊपर बहरिया ऑर्चर्ड के घर, नॉर्दर्न एरियाज़ के घर जो कंस्ट्रक्ट हो चुके हैं वो इसके बिल्कुल बैक साइड के ऊपर नज़र आ रहे हैं। तो लोकेशन वाइज बहुत ज़बरदस्त है। आने वाले टाइम में जो ड्रीम हाउसिंग है वो इसमें काफ़ी सारी एंटरटेनमेंट के लिए भी कुछ चीज़ें जैसे डांसिंग फाउंटेन है वो बिल्कुल ओवरसीज़ के साथ आने वाले टाइम में शुरू होने जा रहा है, टीपू का पोजेशन होने जा रहा है। तो काफ़ी सारी इसमें पॉजिटिव चीज़ें हैं और इसमें बिल्कुल इन्वेस्टमेंट बनती है और रिकमेंडेड है GlobeEstate की तरफ से कि आप ज़रूर इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि आपको आइडिया होगा कि GlobeEstate जब से काम कर रहा है कोई भी हमने कभी ऑफ ग्राउंड चीज़ में काम नहीं किया। तो अपने क्लाइंट्स को हम बिल्कुल ये रेफ़र करेंगे कि इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। और इसकी डेवलपमेंट भी जो है वो डेढ़ से दो साल में OverseasBlock की डेढ़ से दो साल में इसकी डेवलपमेंट भी कंप्लीट हो जाएगी। वैसे तो तीन साल का टाइम जो है वो इसमें इंस्टॉलमेंट का प्लान है, तीन साल बाद होगी, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मुझे पता है, मुझे पता है दो साल में इसकी इन्होंने डेवलपमेंट कर देनी है। तो मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे नंबर्स स्क्रीन पे शो हो रहे हैं, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बड़ा इजी प्रोसीजर है बुकिंग का, ओपन फॉर्म है, आपकी प्रेजेंस भी ज़रूरी नहीं है। तो आप जस्ट व्हाट्सअप करें अपनी इन्फॉर्मेशन और डाउन पेमेंट ट्रांसफ़र करें तो डायरेक्टली आपके नाम के ऊपर ये सबमिशन हो जाएगी। Thank you.